दोस्तों, Adani मामला इस वक्त हमारे देश में खूब चर्चा का विषय बना हुआ है। देश से लेकर विदेशों तक इस मुद्दे पर बहस छिड़ी हुई है। हर कोई इस पर बात करना चाहता है, हर कोई जानना चाहता है कि आखिर Adani का एम्पायर जो है वो किस तरीके से फला फूला और अचानक से वो ढहने क्यों लग गया, हर रोज शेयर्स क्यों गिरने लग गए जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट सामने आई। जब कोई गलत काम Adani साहब ने नहीं किया तो फिर इस तरीके से शेयर्स क्यों गिरने लगे। इस पर देश में तो चर्चा हो ही रही है, लेकिन विदेश में भी खूब जोरों शोरों से सवाल उठाए जा रहे हैं। विपक्ष तो मोदी सरकार से बार-बार सवाल पूछता रहा कि भैया आप बता दो कि Adani और मोदी के क्या रिश्ते हैं। बार-बार चीखते रहे विपक्ष, सदन से लेकर संसद तक इस पर हंगामा हुआ, लेकिन मजाल है कि विपक्ष के एक भी सवालों का जवाब सत्ताधारियों ने जवाब दिया हो। मोदी जी ने सदन में लंबा चौड़ा भाषण दिया, डेढ़ घंटे तक उन्होंने बातें कही, लेकिन सारी बातें कह डाली, Adani के बारे में एक शब्द नहीं कहा। लेकिन अब दोस्तों, सत्ता पक्ष ने विपक्ष की बातों का भले ही जवाब ना दिया हो, लेकिन विश्वगुरु मोदी जी पर जिस तरीके से विश्व भर में सवाल उठा है, उस पर स्मृति ईरानी ने गोरे अंग्रेजों को जमकर सुनाना शुरू कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, स्मृति ईरानी ने अब पूरे इस मामले पर चुप्पी तोड़ी है और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिया है। और प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कुछ कहा है वो इस वीडियो में आगे आपको बताएंगे। आपको बता दें दोस्तों कि Adani मामला जो है वो हर दिन सुर्खियों में बना हुआ है। Adani मामला जो है एक तरीके से लग रहा है कि शांत होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। हर रोज कोई ना कोई खबर Adani से जुड़ी हुई आ ही जाती है कि भैया आज कुछ हो गया, आज शेयर्स गिर गए तो आज कंपनी को हजारों करोड़ का नुकसान हो गया। लेकिन अब जिस तरीके से विदेशों में इस मुद्दे पर गोरे अंग्रेज चीख चीख कर आवाज उठा रहे हैं, या यूं कहे कि विदेशी जो उद्योगपति हैं इस पर खुलकर अपनी बात रख रहे हैं और मोदी सरकार पर जमकर निशाना साध रहे हैं, तो केंद्रीय स्मृति ईरानी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अमेरिका कारोबारी जॉर्ज सोरोस पर जमकर निशाना साधना शुरू कर दिया। स्मृति ईरानी ने भले ही विपक्ष के सवालों को इग्नोर किया हो, लेकिन विश्वगुरु पर जिस तरीके से उंगली उठाई गई है उस पर जो है स्मृति ईरानी का जवाब सामने आया। वो जवाब सुनिए दोस्तों, स्मृति ईरानी ने क्या कहा है। स्मृति ईरानी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि भारत की लोकतंत्र में दखल देने की कोशिश हो रही है। स्मृति ईरानी ने आगे ये भी कहा कि एक विदेशी ताकत जिसके केंद्र में जॉर्ज सोरोस है, उन्होंने ऐलान किया है कि वो भारत के लोकतांत्रिक ढांचे पर वार करेंगे। उन्होंने ऐलान किया है कि वो PM Modi को अपने वार का मुख्य बिंदु बनाएंगे। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये सारी बातें कही आज, और आज कहा कि देश की जनता को एक नागरिक होने के नाते स्मृति ईरानी जो है वो आह्वान करने पहुंची और आह्वान करते हुए कहा कि एक विदेशी ताकत जिसके केंद्र में है और एक व्यक्ति जिनका नाम है जॉर्ज सोरोस, उन्होंने ऐलान किया है कि वो हिंदुस्तान के लोकतांत्रिक ढांचे पर चोट करेंगे। ईरानी ने आगे प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि उन्होंने ऐलान किया है कि वो प्रधानमंत्री मोदी को अपने वार का मुख्य बिंदु बनाएंगे। उन्होंने ऐलान किया है कि वो हिंदुस्तान में अपने विदेशी ताकत के अंतर्गत एक ऐसी व्यवस्था बनाएंगे जो हिंदुस्तान नहीं बल्कि उनके हितों का संरक्षण करेगी। स्मृति ईरानी ने आगे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जॉर्ज सोरोस का ये ऐलान है कि वो हिंदुस्तान में मोदी को झुका देंगे, मोदी सरकार को गिरा देंगे। इसीलिए हर हिंदुस्तानी को लोकतांत्रिक तरीके से चुनी हुई सरकार को ध्वस्त करने से पहले हर हिंदुस्तानी का सामना करना पड़ेगा। लोकतांत्रिक सरकार को गिराना ऐसे ही कोई खेल बात नहीं है। और तो और उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान की लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई सरकार को ध्वस्त करेंगे, उसका मुंहतोड़ जवाब हर हिंदुस्तानी को देना चाहिए। मोदी जी पर आए आंच को हर हिंदुस्तानी अपने आन बान शान समझ ले। जॉर्ज सोरोस से सवाल करते हुए स्मृति ईरानी ने पूछा कि आज जॉर्ज सोरोस को हम एक सुर में ये जवाब दें कि लोकतांत्रिक परिस्थितियों में लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई सरकार और हमारे प्रधानमंत्री ऐसे गलत इरादों के सामने सिर नहीं झुकाएंगे। हमने विदेशी ताकत को पहले भी हराया है और आगे भी हराएंगे। इस तरीके की बातें स्मृति ईरानी अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में करती हुई नजर आई है दोस्तों। और फिर गोदी मीडिया की तरफ से भी ऐसी ही खबर चलाई जा रही है और बताया जा रहा है कि कैसे जो है देश पर हमले की साजिश की जा रही है। प्रधानमंत्री मोदी पर अगर कोई सवाल पूछता है तो यहाँ पर देश से जोड़ दिया जाता है दोस्तों तमाम चीज़ों को। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, अक्सर देखने को मिला है, चाहे गोदी मीडिया हो या फिर सत्ताधारी सरकार हो, अगर उनसे कोई तीखे सवाल पूछ ले तो वो सीधे देश पर हमला बता देते हैं। अब देखिए ना, Adani का मामला ही, जब Adani पर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट सामने आई थी तो क्या कहा गया था Adani की तरफ से? Adani ने इसको देश पर हमला बता दिया था। तो यही आजकल देखने को मिलता है कि अगर सवाल इनसे पूछो तो सवाल का जवाब देश मिल जाता है। देश, राष्ट्रवादी, राष्ट्रभक्ति, यही सब जो है सामने लाकर अपने आप को बचाने की पूरी कोशिश की जाती है। लेकिन देश में क्या हो रहा है, देश में किस तरीके से Adani के शेयर्स गिर रहे हैं, Adani के कारोबार का जो बंटा है वो डमाडोल नजर आ रहा है, इस पर चर्चा करने की बजाय इन सब में उलझाने की कोशिश हमेशा से की जाती रही है, जो कि आज भी गोदी मीडिया के जरिए की जा रही है। बाखूबी जो है किस तरीके से उनको काम पे अपनी ईमानदारी, ईमानदार पत्रकारिता जो है वो करते हुए ये लोग हमेशा नजर आ जाते हैं और आज भी ये नजर आ रहे हैं उसी ट्रैक पर। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।